एवरीवन, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि इसकी सिंपल साइकिल कैसे निकालते हैं। अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर देख लीजिए, तो उसमें स्टेट डायग्राम कैसे बना है। ठीक, तो हम बात करते हैं सिंपल साइकिल के बारे में। सिंपल साइकिल, तो एक तरफ निकलेंगे सिंपल साइकिल। सिंपल साइकिल क्या होता है, कितनी बार वो साइकिल रिपीट हुआ। ठीक, अब ये देखिए, ये साइकिल कितनी बार रिपीट हुआ, इसको शिफ्ट करने पे कितनी कितनी बार हम लोग ऐसा शिफ्ट किएंगे तो ये वैल्यू आई दो बार में। ठीक, टू टाइम लिख लिया। ठीक, ये वैल्यू को जो ऊपर वैल्यू है इसको कितनी बार शिफ्ट किया कि ये वैल्यू आई, पहले वन टाइम किया, फिर फिर इसको फिर जब सिक्स टाइम शिफ्ट किया तो फिर से ये वैल्यू मिल गई, मतलब वन कॉमा सिक्स। ठीक, अब ये टॉप वैल्यू को कितनी बार हम लोगों ने शिफ्ट किया कि खुद से यही वैल्यू दोबारा मिल गई, सिक्स टाइम, तो सिक्स टाइम। ठीक, अब ये देखिए इस वैल्यू को कितनी बार शिफ्ट किया कि ये वैल्यू मिल गई टू टाइम, और फिर से ये वैल्यू को हम लोग शिफ्ट किया कि, कि ऊपर वाली वैल्यू मिल गई सिक्स टाइम। हम लोग अगर इस वैल्यू को फिर से शिफ्ट किया तो हमको ये वैल्यू मिल गई, मतलब six comma two comma six. ठीक, ये हमारी क्या है, सिंपल साइकिल। इसका हम लोग अब एवरेज साइकिल निकाल लेते हैं। एवरेज साइकिल क्या होता है, मतलब एवरेज लेटेंसी कह लीजिए, इसकी क्या, क्या कैसे निकलती है। ठीक, टू का टू ही रहेगा। ठीक, इसको कैसे निकालेंगे, अगर एक सिंगल सिंपल साइकिल है तो उसको सिंपल लिख देंगे। ठीक, अगर दो वैल्यू आई हैं तो उसको उसका एवरेज निकाल लेते हैं। कैसे निकालते हैं, फर्स्ट एलिमेंट को सेकंड एलिमेंट को ऐड कर देंगे और टू से डिवाइड कर देंगे। ठीक, तो यहाँ देखिए वन और कॉमा सिक्स आई है, अगर इसको निकालेंगे हम लोग एवरेज साइकिल तो आएगी क्या, एवरेज लेटेंसी क्या आएगी, थ्री पॉइंट फाइव, और सिक्स सिंपल साइकिल मतलब एक साइकिल है तो क्या सिक्स लिख लेंगे। यहाँ पे देखिए टू कॉमा सिक्स मतलब दो साइकिल मिल रही है, तो एवरेज साइकिल अगर निकालेंगे तो क्या आएगी, फोर वैल्यू आएगी। दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड कर देंगे, तो ये हमारे पास एवरेज लेटेंसी निकल गई, और ये सिंपल साइकिल, ये सिंपल साइकिल निकल गई, और ये क्या आ गई, एवरेज लेटेंसी निकल गई। ठीक, अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता क्या है, मिनिमल मिनिमम, नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा क्या, मिनिमम एवरेज लेटेंसी क्या होती है, एवरेज लेटेंसी क्या होती है। अब ये देखिए मिनिमम एवरेज लेटेंसी कैसे निकालेंगे कि जो हमारी एवरेज साइकिल को सबसे मिनिमम वैल्यू आई आई होगी उसी को हम लोग क्या कहते हैं, मिनिमम एवरेज लेटेंसी। और हम देखिए ये सिम सर साइकिल हम लोग जो बनाया था सिंपल साइकिल, उसका एवरेज लेटेंसी सबसे मिनिमम किसका था, टू का था। तो यही हमारी यही हमारा क्या हो जाएगा, मिनिमम एवरेज लेटेंसी, मतलब एम ए एल, यही हमारा मिनिमम एवरेज लेटेंसी हो जाएगा। ठीक, अब इसमें देखिए सिक्स पार्ट में क्या पूछते हैं, सिक्स पार्ट में पूछेंगे what is M L throughput, M L throughput क्या होता है।
Throughput. M L throughput क्या होता है? इसका फॉर्मूला होता है one upon M A L, मतलब one upon minimum average latency. तो मिनिमम एवरेज लेटेंसी हमारी क्या निकल के आई थी? टू निकल के आई थी। तो इसको डिवाइड करेंगे क्या वैल्यू आएगी मिनिमम थ्रूपुट की? जीरो पॉइंट फाइव। ये हमारी क्या होती है? मिनिमल मिनिमल थ्रूपुट की वैल्यू होती है। मिनिमल थ्रूपुट का फॉर्मूला होता है one upon M A L, मतलब one upon minimum average latency. और एवरेज लेटेंसी हम लोग ने निकाल ली थी। मिनिमम एवरेज लेटेंसी क्या थी? टू की वैल्यू टू थी, तो टू को यहाँ पुट कर देंगे, उसको डिवाइड कर देंगे, वैल्यू आएगी क्या? जीरो पॉइंट फाइव वैल्यू आएगी। ये हमारे क्या है? Minimal M L, sorry M L throughput की वैल्यू है। Thank you everyone. जाने से पहले आपको बता दें, एक और क्वेश्चन आता है, व्हाट इज greedycycle पूछ लेते हैं। सेवन क्वेश्चन क्या आता है? greedycycle क्या होता है? ठीक, greedycycle वो होता है कि हर एलिमेंट को हम लोग ऐसा लिखें, ऐसा सिंपल साइकिल में ऐसा एलिमेंट हम लोग चूज करें कि उसमें सब कुछ कवर हो जाए। तो इसमें देखिए पहला हम लोग क्या ले सकते हैं, टू ले सकते हैं। दूसरा क्या लिख सकते हैं, ऐसी वैल्यू ले सकते हैं जिसमें सब कुछ कवर हो जाए। अगर हम टू कॉमा सिक्स लेते हैं तो टू ऑलरेडी है तो वन छूट जाएगा हमारा, ठीक, वन छूट जाएगा। अगर हम सिक्स वैल्यू लेते हैं, ठीक, तो हमारा क्या छूट जाएगा, फाइव फोर थ्री और वन की वैल्यू छूट जाएगी। ओ हम लोग ने टू ले चुके हैं तो हम ये लोग ये वैल्यू लेंगे। क्यों लेंगे, हम लोग पहले लिख लेते हैं वन कॉमा सिक्स, एक ये वैल्यू हो गई और एक ये वैल्यू हो गई। देखो टू ले लिया, टू हमको को मिल गया, ठीक। और इसमें क्या आ जाएगा, वन कॉम वन आ जाएगा, वन कॉमा सिक्स है तो इसमें क्या आ जाएगी, वन की वैल्यू भी आ जाएगी, इसमें टू वैल्यू, उसमें थ्री वैल्यू भी आ जाएगी, फोर वैल्यू भी आ जाएगी, फाइव वैल्यू भी आ जाएगी और सिक्स ऑलरेडी है। तो हम लोग के ये greedycycle बन जाएगी कि ऐसी साइकिल हम ऐसा कोई भी लेते हैं, साइकिल लेते हैं जिसमें सारी वैल्यू कवर हो जाए, ठीक। या तो आप सिंपल क्या ले सकते थे, वन कॉमा सिक्स ले सकते थे, ठीक, या आप two comma one comma six करके भी ले सकते हैं, ठीक। Thank you.